जोहारगे, विल्कुम बैक टू मैं चैनल संथाली ब्लॉगर्स निया फ्रेंड्स आज मैं आप लोगों को एक कैन्वस आर्ट बनाना सिखाऊंगी जो की त्री पेसेस में बनेगी ये काफी इजी है और बनने के बाद ये काफी ब्यूटिफुल लगेगी और इसको बनाने के लिए भी जो मेटेरियल्स लगेंगे वो काफी अफॉर्डिबल प्राइस में मिल जाएंगे तो चलिए शुरू करते हैं आप इन मेटेरियल्स को ऑनलाइन भी पर्चस कर सकते हैं तो मैं सारे के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी पैंसिल और पर्मनेंट मार्कर पेंट ब्रश कैमल कैनवस बोड फेवेक्रिल अक्रिलिक कलर तील ब्लू शिक्स्टी एट क्रिमसन जीरो फोर ब्लाक जीरो टू सबसे पहले हम सारे बोड्स को ब्लू पेंट करेंगे जो की हमारा बेस कलर होगा यहां मैंने फ्लाट ब्रश लिया है प्लाट ब्लाट बान ब्लाट ब्लाट झाल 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 तो इस तरीके से हमने तीनों बोड को पेंट कर दिया है अब हम इसमें पेंसिल या पर्मनेट मार्कर की मदद से पेंटिंग बनाएंगे मैं यहाँ एक पेड बना रही हूँ झाल झाल अब हम इस तरीके से सेकेंड बोड को फर्स्ट वाले के साथ बराबर लगा के इससी पेंटिंग को कंटिन्यू करेंगे अब हम इससाइ्ट है अब हम इससाइ्ट कर दोist प्रूब अब हम इससी प्राबर अब्सवाद कर दोड़े अब हम इसमें डाली के उपर में दो बर्ड बनाएंगे हम इसमें बर्ड बनाएंगे वह जब हम इसे मछाओ प्रॉड के चे चाहते जब हम इसे खाली ही तरहांगे बनाएंगे खाली के पाली के आदे के शाली के चाहते हैं इसी तरह हम हमारे ठर्ड बोर्ड को भी लेंगे और बराबर रखके उसी पेंटिंग को कंटिन्यू करेंगे तो यह हमारा पेंटिंग बन चुका है तीनों बोर्ड में अब हम इसमें ब्लाक कलर से फील करेंगे यहां मैंने पॉइंटेट ब्रश लिया है कि मुण ब्लाक के लिए और शाज करेंगे को कि मुण देए करेंगे तीन में से वेंगे जाड़ी तीन Keu कि कि तो यह हमारा फर्स्ट बोर्ड पेंट हो चुका है ब्लाक तो अब हम इसे ड्राई करने के लिए देंगे तो अब हम इसे ड्राई करने के लिए देंगे तो इसी तरह से हम हमारे सकेंड बोर्ड को भी पेंट कर लेंगे अब हम इसे लिए करने के लिए देंगे अब हम इसे लिए देंगे बोर्ड करेंगे बोर्ड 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 करने के लिए देंगे झाल कर दो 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 कर कर दो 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 कर अब हम इसमें रेड कलर से फ्लावर बनाएंगे यह चोटे-चोटे पत्ते बनाएंगे हम जाजी आज बनाएंगे अलेड बनाएंगे बनाएंग झाल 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 तो इस तरीके से हमने सारे बोड्स में फ्लावर्स या फिर पत्ते बना लिये हैं तो चली आगे देखते हैं तो यह जाल तो यह रहा मेरा पैंटिंग इसे मैंने वाल पे इस तरीके से लगाया है और आपको मेरा पैंटिंग कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा और मिलते हैं मेरे नेक्स्ट प्लोग में तब तक की डे बाबाइ